हेलो, हाय, सलाम, नमस्ते। आज हमारे स्टूडियो में आए हैं WAQAR SIDDIQUI, MADHUBANI DIST CONVENER हैं। हम उनसे बहुत तीखे सवाल करने वाले हैं, क्योंकि MAHAGATHBANDHAN का वोट अगर कोई कुतर सकता है तो वो AIMIM। और सबसे पहले वकार सिद्दीकी साहब को मैं welcome कहूँगा और इल्ज़ाम लगाऊंगा कि AIMIM MAHAGATHBANDHAN को नुकसान पहुंचाने आई है या अपना हक लेने आई है।
शुक्रिया सर। जहाँ तक इल्ज़ाम आपका है कि MAHAGATHBANDHAN को नुकसान पहुँचाने आई है, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि जमहूरियत में सबको हक है कि हम चुनाव लड़ें। और जहाँ तक AIMIM की बात है, अल्हम्दुलिल्लाह हम पिछले 16 अगस्त 2015 से हमारी पार्टी बिहार में काम कर रही है और हमारा जनाधार बढ़ा है। हर पंचायत लेवल पे, बूथ लेवल पे हम लोग मज-, बहुत मजबूती के साथ काम कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह इस बार बिहार के अवाम बड़े अच्छे मार्जिन के साथ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार को जिताएगी।
तो आपने देखा कि AIMIM वोट कुतरने नहीं आई है, बल्कि उनका अधिकार है। उन्होंने लोगों में अवेयरनेस डाला और वो जानते हैं कि AIMIM बेहतर बिहार बना सकता है, मौजूदा बिहार से बेहतर बिहार बना सकता है और इनकी राजनीतिक पैठ है लोगों में। ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये कह दिया जाए कि AIMIM वोट काटने आई है। ये बस आ, ऐसा हो गया कि जब आपके पास कोई जवाब नहीं है, जब किसी को आप मतलब धुतकारना चाहते हैं, किसी को नकारना चाहते हैं, तो आप ये कह देते हैं कि वोट काटने आया है। वकार साहब की बातों से मैं काफ़ी इंस्पायर हुआ कि उन्होंने ये कहा कि इनका जनाधार है, काम कर रहे हैं और बिहार के बदलाव में इनकी भागीदारी पिछले छः सालों से रही है। छः सालों से आ, वकार साहब ने कहा कि इनकी भागीदारी रही है। दूसरी, आ, दूसरा ये सवाल है कि बिहार असेंबली इलेक्शन में कितने कैंडिडेट उतारेगी AIMIM?
अभी तक जो है हमारे दो लिस्ट आई है हमारी पार्टी की, जिसमें 50 उम्मीदवार जो है 50 विधानसभा हम लोग क्लियर कर चुके हैं, जिसमें MADHUBANI की 2 विधानसभा है, एक झंझारपुर और दूसरा बिस्फी। लेकिन पूरे बिहार की 243 विधानसभा पे हमारी पार्टी मजबूती के साथ लड़ने का काम करेगी।
आ, मैंने सुना था कि BENIPATTI से भी आपके कैंडिडेट उतर रहे हैं, मतलब आपसे, मतलब AIMIM के।
जी जी, BENIPATTI से बोले ना, पूरे बिहार के 243 विधानसभा पे हमारी पार्टी चुनाव लड़ेगी।
तो आ, बिस्फी से भी उतर रही है, BENIPATTI से भी उतर रही है। जी जी। तो हम आ, ये जानना चाहेंगे कि AIMIM बिहार में मतलब आ, किसी के साथ तो लड़ नहीं रही है, ये अलग लड़ रही है या इनका कुछ अलायंस होने वाला है? कई छोटी छोटी पार्टियां जैसे बीच में सुनते आ रहे थे कि हम और आ, ये पप्पू यादव जी की पार्टी इनके साथ एक अलग अलायंस बनाएगी, तो क्या लगता है आपको? अभी तक सूचना आपके पास कहाँ तक आई है कि ये AIMIM अकेले ही लड़ेगी या इनका एक अलग से छोटा मोटा अलायंस होगा?
नहीं नहीं, थर्ड फ्रंट की बिल्कुल बिहार में तैयारी चल रही है और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत आखिरी हद तक हमारी पार्टी की जो बात हो चुकी है, बहुत जल्द इंशाल्लाह एक हफ्ते के अंदर में हमारे पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जो ऐलान करेंगे।
यानी कि आप तैयार हैं, तीसरा मुहाज खुल चुका है, तीसरा फ्रंट बन चुका है, बिहार में त्रिकोणीय चुनाव होने जा रहा है और कहीं ऐसा ना हो कि AIMIM के पाले में गेंद आ जाए। अगर AIMIM किंग मेकर की पोजीशन में आया तो वो किस तरफ बॉल डालेगी वकार साहब?
नहीं, ये तो बात क्लियर है कि हम NDA की तरफ जाएंगे नहीं, और किस तरफ जाएगी इसका फैसला आला कमान करेंगे।
तो कहीं ना कहीं ये इशारा मिल चुका है कि अगर त्रिकोणीय चुनाव हुआ, नतीजे तीन कोणीय आए तो AIMIM NDA की तरफ नहीं जाएगी, इशारा MAHAGATHBANDHAN की तरफ है। आ, वकार सिद्दीकी साहब, मैं आपसे एक चीज़ और पूछना चाहूँगा कि AIMIM में ख़ास करके लोग ये कहते हैं, AIMIM के ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये एक ख़ास समुदाय की पार्टी है, एक ख़ास विचारधारा की पार्टी है, ये हिंदू हिंदुस्तान की कल्चर को सपोर्ट नहीं करता है। आप इस पर क्या कहेंगे?
ये बिल्कुल बेबुनियाद इल्ज़ाम है। अगर ऐसा होता कि एक ख़ास कौम की एक ख़ास ज़ात की पार्टी है तो आपको मैं बता दूं कि MADHUBANI से एक वरिष्ठ नेता हमारे पार्टी के हैं, एडवोकेट महेंद्र नारायण जी। तो अगर ऐसा होता तो वो हमारी पार्टी के साथ नहीं होते। बिहार में जब हमारी पार्टी 2015 में चुनाव लड़ने का काम किया तो उस वक्त भी छः सीट पर लड़े थे हम लोग सीमांचल से, जिसमें एक पटना कॉलेज के प्रोफेसर थे डॉक्टर अमित पासवान जी। तो अगर ऐसा होता तो सर सिर्फ मुस्लिम ही हमारे पार्टी से जुड़ते। आप हैदराबाद चले जाएं, महाराष्ट्र चले जाएं, हमारे बहुत सारे मेयर जो है वो सॉरी कॉरपोरेटर जो है वो दलित से आते हैं, ओबीसी से आते हैं, गैर मुस्लिम हैं। तो ये बिल्कुल बेबुनियाद इल्ज़ाम है।
तो आ, ये वकार सिद्दीकी साहब का कहना है कि हमारा सेकुलर विचारधारा है, AIMIM का सेकुलर विचारधारा है। हाँ, ये है कि आ, कुछ जो आ, मतलब अपने आप को फर्जी राष्ट्रभक्त कहते हैं उनके विचार उनको हम नकारते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम हिंदुओं से नफरत करते हैं। शायद आप यही कहना चाह रहे थे?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी। तो वकार साहब, मैं आपसे आ, कुछ और भी जानना चाहूँगा कि आप AIMIM से कैसे जुड़े और AIMIM से किस तरह से आप इंस्पायर हुए, क्योंकि मुझे ये सवाल पूछने में अच्छा नहीं लगता है कि आप आम काट करके, छील करके या चूस करके खाते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे आ जाता हूँ कि आप AIMIM से कैसे जुड़े और इस विचारधारा से किस तरह से प्रभावित।
AIMIM से हम लगभग 2015 में बिहार में जब आई थी उसी टाइम जुड़े थे और हमारे जुड़ने का सिर्फ एक ही कारण था, AIMIM के काम को देखते हुए, asaduddin owaisi साहब के आवाज़ को देखते हुए, हमेशा मजलूमों की आवाज़ उठाई है, तवानाई के साथ उन्होंने आवाज़ उठाई है। नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ अगर पार्लियामेंट में कोई बोला है तो सिर्फ और सिर्फ asaduddin owaisi साहब है। आप 2014 के बाद देख सकते हैं वहाँ विपक्ष नाम की कोई चीज़ नहीं है, नहीं तो कांग्रेस वहाँ विपक्ष के रूप में है, नहीं आरजेडी है, नहीं सपा है, नहीं बसपा है, कोई भी नहीं है। अगर विपक्ष का की भूमिका कोई निभा रहे हैं तो सिर्फ बैरिस्टर asaduddin owaisi साहब निभा रहे हैं।
आ, ऐसे ऑडियंस, मैं इस बात से इनकार बिल्कुल नहीं करूंगा। asaduddin owaisi साहब मतलब एक तरफ पूरा सत्ता पक्ष और एक तरफ अकेले लेफ्ट में खड़े हैं और पूरा सत्ता पक्ष और लेफ्ट का केंद्र बने हुए हैं, आ, मतलब आ, सत्ता पक्ष और विपक्ष का केंद्र बने हुए हैं asaduddin owaisi साहब। एक अगर सोचे आप, मैं ये इजाफा करता हूँ थोड़ा कि अगर सोचे आप, अगर asaduddin owaisi साहब नहीं होते तो आज पार्लियामेंट्री निज़ाम का क्या हाल होता, पार्लियामेंट में लोग किस तरह से मनमानी कर रहे होते। हालांकि मनमानी कर रहे हैं, लेकिन फिर भी asaduddin owaisi साहब के होने से कहीं ना कहीं लोगों में बात जा रही है, लोगों में अवेयरनेस पैदा हो रही है। मैं आ, आपसे एक और सवाल करना चाहूँगा कि क्या आप asaduddin owaisi साहब से मिले हैं?
जी जी अल्हम्दुलिल्लाह, कई बार हमारी मुलाकात हुई है, कई बार मुलाकात हुई है।
आ, ये मुलाकात कहाँ हुई है?
दिल्ली में हुई है, किशनगंज में हुई है जी, दो जगह हमारी मुलाकात हुई है।
जी
किशनगंज में चुनाव के टाइम में काफ़ी दिनों तक हम साथ थे, उनके साथ थे, इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कई बार मुलाकात हुई है।
तो बिहार को लेकर के क्या मॉडल है asaduddin owaisi साहब के पास, कुछ इसके बारे में?
कई हमारे पास जो है मुद्दे हैं, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोज़गार, पलायन, उसके बाद रोड, जहाँ जाइए कहीं भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। आप BENIPATTI विधानसभा को देख लीजिए, बिस्फी विधानसभा को देख लीजिए, एक छोटा सा भी अगर किसी की तबीयत ख़राब होती है तो सीधे रेफ़र कर दिया जाता है MADHUBANI या डीएमसीएच DARBHANGA. छोटी भी व्यवस्था, छोटी सी व्यवस्था नहीं है कि BENIPATTI में इलाज हो सके। स्वास्थ्य का वही हाल है, सड़क के मामले में जाइए वही हाल है, शिक्षा के मामले में जाइए बद से बदतर बुरा हाल है, पलायन के मामले में जाइए तो लॉकडाउन में आप देख ही सकते हैं क्या हाल था मजदूरों का, प्रवासी मजदूर का। इसलिए हद पार कर दी उन्होंने कि ना तो शिक्षा का काम किया है, ना ही तो रोज़गार का काम किया है, ना ही यहाँ रोज़गार का कोई ये है।
आ, अंत में मैं आपको अब जाने देने वाला हूँ, तो कुछ बिहार के नागरिक से आप अपनी तरफ से AIMIM के लीडर के तौर पे, AIMIM के कार्यकर्ता के तौर पे कुछ मैसेज देना चाहेंगे?
जी जी, हम बिहार के नागरिकों से यही क्या कहते हैं गुजारिश करेंगे कि संविधान बचाने के लिए नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ मज़लूमों की आवाज़ उठाने वाला अगर कोई है तो बैरिस्टर asaduddin owaisi साहब है। इसलिए एक बार आप पूरे बिहार की आवाम से हमारी अपील है कि इस बार मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को वोट दीजिए और उनके नुमाइंदों को कामयाब कीजिए ताकि विधानसभा में जाकर आपकी आवाज़ उठा सके। आज तक हम लोगों ने जिनको भी भेजा है वो सिर्फ हमारा वोट लेते हैं, हमारी आवाज़ को नहीं उठाई है। इसलिए इस बार लोग जो है बीजेपी हो या NDA, मौका परस्त फ़िरका परस्त, दोनों को इस बार नकारेंगे।
आप सोचें कि एक सीट हमारा लोकसभा में है, अगर बिहार के विधानसभा में चार पांच सीट हो जाए तो फिर क्या होगा? तब तो मज़ा ही आ जाएगा। ऐसे लोगों को मज़ा आ जाएगा जो संविधान की रक्षा करते हैं, संविधान को बचाना चाहते हैं और जिसका अमन व अमान पे विश्वास है। तो ये प्रोग्राम को मैं यहीं एंड करूंगा। अगर आप वकार साहब की बातों से सहमत हैं, asaduddin owaisi साहब को पसंद करते हैं, तो आपके लिए फ़र्ज़ बनता है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं ताकि लोगों के अंदर asaduddin owaisi साहब के विचार, AIMIM की धार विचारधारा और उनके कामों को बल मिल सके। ये वीडियो आपने देखा, इसके लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। Thank you.